नमस्कार आप सभी सातियों को आप देख रहे हैं अपने चैनल ट्रीटमेंट टॉप का आज की वीडियो बहुत ही सांदार होने वादी है क्योंकि आज जो वीडियो में बना रहा हूं वो आपके कमेंट के आदार पर हैं क्योंकि एक भाई ने कमेंट किया था कि सर एनेस डी पर आप वीडियो बना के डालें तो मैंने आरेल को पर तो वीडियो बनाती है आज की वीडियो एनेस के उपर होने वाली है जैसे हम नॉर्मल सेलाइन बोलते हैं नॉर्मल सेलाइन को कौन से इस्तिति में पसो को देना है कौन से इस्तिति में नहीं देना है क्या इसे प्रे अब बात करते हैं एनस की जिसे हम नॉर्मल सेडाल बोलते हैं एनस जिसे हम नॉर्मल सेडाल बोलते हैं अब बात करते हैं इसमें साल्ट कौन सा है इसमें साल्ट है सोडियम क्लोराइड जो की पर सो एमेल में 0.9 ग्राम होता है साल्ट एन ये स्यल्ट सोडियम क्लॉराइड जो पर 100 ml में जीरो पॉंट नौ ग्राम होता है जो 100 ml में जीरो पॉंट नौ ग्राम सोडियम क्लॉराइड होता है अब बात करते हैं एन एस को कौन से इस्तितिवे पसू में यूज लें उप्योग में यूज उप्योग जो भी इस इन एस के उप्योग है वह आपको में बता रहा रहा हूं first उप्योग मैं आपको उप्योगों को लिख के नहीं बता रहा हूँ बोल के बता रहा हूँ इसलिए आप वीडियो को ध्यान से सुनें और देखे भी स्किप करकर वीडियो को ना देखे वरना आप जो मैं आपको जानकर दे रहा हूँ आप उसे छोड़ देगे इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो को स्किप करकर ना देखें ध्यान से सुनें और ध्यान से देखें अब बात कर देए इसके फिस्ट यूज़ की यदि पसुमे ऐलकलोसिस हो चुका है अब ऐलकलोसिस कहते किसे हैं अब मैं आपको ऐलकलोसिस के बारे में बताता हूँ जो रूमन है जो रूमन की पी-एच होती है वो सामाने से अधिक हो जाए तो उसे हम ऐलकलोसिस बोलते हैं सरादी सामाने से कम हो जाए तो उसे क्या बोले यदि रूमन की पी-एच सामाने से कम हो जाए तो उसे हम Acidosis बोलते हैं, यदि सामाने से अधिक हो जाए, तो उसे हम Alkyosis बोलते हैं यदि पसो में Alkyosis की स्थेति हो चुकी है, तो आप NS को उप्योग करें सर फिर Acidosis हो चुकी है, तो हम किस सीज को उप्योग करें यदि पसुमें Icodesis हो चुका है Icodesis का मतलब जो ड्रूमन की पियाट सामाने से कम हो चुकी है तो आप अपने पसुमें RL का अपयोग करें कि इसलिए मैं आप से कहता हूं वीडियो को इसकिप करके ना देखें क्योंकि एक वीडियो में आपको अधर चीजों के बारे में पता देता हूं जैसा कि मैंने अब भी आपको बताया आरेल का उप्योग आपको एक्सट्रसिस में करना है और एक्सट्रसिस में आप एनस का प्रियूग करें जैसे हम नौर्मल सैलाइन बोलते हैं अब बात करते हैं सेकंड उप्योग यदि पसू में हाई टेंपरेचर है जैसा कि गाय बैस का नौर्मल टेंपरेचर रहता है सो और 101 102 का होता है 101 का होता यह जो पश почему साम्माने temperature उस ताप माल शेदीदाmat अधिक आप माण हमें देखने को मिलता है तो आप एनेस का ही उव्योंग करें आप कि आप जो पर нашем गहाँ हो हैं आप गहू को साब करने के लिए भी आपjuूच कर सकते हैं अब बात करते हैं यह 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 दि पसमें डी ौशिय को चुका है है तो आप यह अन सच की यह लेकिन आप प्रस्तिति वसी mó अनस को यह दिपसू के सरीर का कोई भी अंग सरीर से भार आ चुका है जैसे यूज प्रलॉप्स के केस में देखने भी मिलता है तो आप उस बारी और गन को अंग को आप एनेस से साब कर सकते हैं एनेस से उसकी दुलाई कर सकते हैं जैसे हम नॉर्मन चैलाइन होता है नेक्स्ट उप्योग यह दिपसू में हीट स्टॉक हो चुका है हीट स्टॉक का मतलब बोडी का तापमाल अधिक हो चुका है तो भी आप एनेस का उप्योग कर सकते हैं नेक्स्ट उप्योग यह दिपसू में टॉक्षिमिया हो चुका है तो भी आप एनेस का उप्योग कर सक कर शकते हैं जितने भी और मैं आपको यह दोरा देता हूं यह फसु में एलकलोसी सोच चुका है तो आप अनसको फ्यों कर सकते हैं तौने पर सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो चुका है तो भी आप नहें सक्ष लैगन को साप कर सकते हैं जत्त के यूज दिइस थे वह सुछ भी सकते हैं देने का मतलब कि जो एने से नॉर्वल शेलाइन है इसे आप प्रेग्नेंट पुस्व में लगा सकते हैं आप बात करते हैं कौन से मार्ग से इसे लगाना है मार्ग इसलिए मार्ग है आईवी जिसे हम इंट्राविनुस बोलते हैं मार्ग या रूत्र इंट्राविनुस आईवी आपको एनेस को आईवी ही देना है अब बात करते हैं इसकी डोज पस्व में कितनी मात्रा में एनेस को चड़ानी है डोज या फिर पस्व को एनेस कितनी मात्रा में दें मात्रा या डोज आपको एक केजी ओडिवेट पर दस एमेल देनी है यदि पस्व एक केजी का है तो आप उसको दस एमेल देनी है यदि पस्व सो केजी का है तो पिर आपको कितनी एमेल दें एक अजार एमेल एक अजार एमेल का मतलब एक लिटर यदि पस्व सो केजी का है तो आपको उसमें एक लिटर एनेस देना है अब बात करते हैं इसमें आईवी इंजेक्शन डालने की एनेस की जो ड्रिब है उसमें हम कौन कौन से आईवी इंजेक्शन डाल सकते हैं मैं आपको बता दू कौन सा injection, अदर injection के साथ मिलने पर reaction कर सकता है, इसलिए आपको पता नहीं है, तो आप NS की बोतल में single और single, keval और keval एक injection का उप्योगाओ कर सकते हैं, चाहिए वो IV injection यदि आपको देना है पुश्व में, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये कौन सा injection हम IV भी दे सकते हैं, इसलिए आप किसी भी injection के बारे में जानना चाहते हैं, तो साथ साथ हमारे चैनल पर वीडियो बनी हुए, यदि नहीं है तो आप कमेंट करें, कि सर आप उस injection के बारे में जानना चाहते हैं, मैं आपको उसी injection के बारे में जान करी दूँगा, वीडियो बन तो जो यह मात्रा है यह पसु की कंडिशन के आदार पर होती है लेकिन फिर भी आपको यदि सोकेजिक आए तो आपको एकलिटर तो देनी है देनी है लेकिन यदि पसु को ज़्यादा प्लूट की ज़रते है तो वह प्रेक्टिंशा श्विम्ते करता है जो भी नॉर्मल प्रेक्टर सामसिकामेश तो आप इस ही नहीं दे सकते हैं जो कि मैं आपको एंटवेंट बता चुका हो यदि पसुर में अच्छे लगी तो आप अपने चैनल को मेंगाब कर सकते हैं बेल आइकन को ताकि भाइश में आने वाली वीडियो आपको जल्द ही मिल सके यदि आप किसी इंजेक्शन के बारे में जानना चाहते हैं या फिर आप किसी बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिए आपके कमेंट के आदार पर ये चैनल चलता है आप कमेंट करेंगे उसी चीज के ऊपर वीडियो बनाके डाल दोगा फिर मिलें कल नहीं बेतरे वीडियो के साथ